Hi guys, welcome to back my channel. मैं प्रियंका। आज हम बनाएँगे भुट्टा से बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता। आप सुबह के टाइम बना सकते हैं या बच्चों को लंच में देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। और बिल्कुल इजी सा रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करेंगे कि कभी भी आप झटपट बना सकते हैं। बहुत सारा भुट्टा का वीडियो ऑलरेडी हम आपको दे चुके हैं, अब ये नहीं देखें आप तो PRIYANKA DCV चैनल पर सर्च मार के देख सकते हैं या ऊपर आपको वीडियो दिख रहा होगा उस पर क्लिक करके देख सकते हैं कि आप घर पे भुट्टा से क्या क्या बना सकते हैं। तो पहले इसे हम उबालेंगे। तो उबालने के लिए लिए पानी और पानी में सारा भुट्टा डाल देंगे। इसे हम छील लिए, छील के अच्छे से धो के साफ कर लिए हैं और इसे डाल के उबालेंगे दो मिनट तक। दो से तीन मिनट तक आपको बिल्कुल हाई फ्लेम पे उबालना है। थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी भी डाल देंगे कि इसका कलर जो है फीका ना पड़े और बहुत ही टेस्टी बनता है और बनाना इतना आसान है कि आपका जब मन करेगा तब आप इसे बना सकते हैं। और उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटा प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आप मेरे वीडियो का लाभ सबसे पहले उठा सकें। और आप लोग को दिल से शुक्रिया अदा कि आप लोग मुझे इतना प्यार और सपोर्ट दे रहे हैं, क्योंकि आप लोग के प्यार और सपोर्ट की वजह से ही हम यहाँ तक पहुंचे हैं। आप लोग मुझे इतना प्यार नहीं देते और सपोर्ट नहीं करते तो शायद हम यहाँ तक नहीं पहुँच पाते। और आप लोग प्यारे प्यारे कमेंट करते हैं तो मुझे पढ़ के बहुत ही अच्छा लगता है और आगे वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता है। तो आप लोग इसी तरह प्यारे प्यारे कमेंट करते रहिए और अपना सपोर्ट इसी तरह मुझे देते रहिए। तो ये देखिए, इसे अच्छे से रख दिया उबलने के लिए और उबल जाएगा। उसके बाद आपको दिखाते हैं कि आपको किस तरह से इसे उबालना है। और इतना आसान है क्योंकि अगर हम लोग भुट्टा भून के खाते हैं तो बोर हो जाते हैं खाते खाते, तो सोचते हैं कि भुट्टा से कुछ अलग अलग तरीके का रेसिपी ट्राई करते हैं, क्योंकि इस समय तो बहुत ज्यादा मार्केट में भुट्टा मिलता है और भुट्टा का सीजन भी रहता है। तो भुट्टे के सीजन में अगर भुट्टे का कुछ अलग अलग तरीके का चीज हम बना के खाते हैं ना, बहुत ही अच्छा लगता है। और खास करके जो ताजा वाला भुट्टा मार्केट में मिल रहा है, अगर उसका हम लोग रेसिपी कोई भी बनाते हैं तो और भी बच्चों को ज्यादा पसंद आता है। तो आप इसीलिए आप लोग के साथ कुछ अलग अलग तरीके का भुट्टे का वीडियो शेयर कर रहे हैं। आप लोग को और भी कुछ अलग तरीके का भुट्टे का वीडियो देखना है तो मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। और आपको इसी तरह से दो से तीन दिन तक आपको लगातार भुट्टे का अलग अलग तरीके का वीडियो शेयर करेंगे आप लोग के साथ, ताकि आप लोग भुट्टे एक भुट्टे से अलग अलग तरीके का बहुत सारा आप बना के खा सकते हैं। तो ये देखिए उबल के बिल्कुल तैयार हो गया। आपको हम इसे टच करके भी दिखाएं कि आपको कैसे समझना है कि उबल गया है कि नहीं। जब हाथ से इसे प्रेस करिएगा तो बिल्कुल टूट जाएगा। तब इसे निकाल लेते हैं, छान के इसे रख लेते हैं साइड में और बाकी का जो प्रोसेस है वो करते हैं, देखते हैं कैसे बनाना है। तो नीचे एक बोल रख दिया, ऊपर से एक छन्नी रख दिया और इसे सारा पानी इसका निकाल लेते हैं। ये देखिए कितना इजीली एक तरीके से छन गया ना, तो इसे छान के रख देंगे ताकि इसका जितना भी पानी है सारा निकल जाए। और देखिए कितना प्यारा कलर है, इसका कलर बिल्कुल चेंज नहीं हुआ, आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है ना। इसीलिए हम हल्दी और नमक बोले थे आपको कि आप डाल दीजिएगा, इससे जो है बिल्कुल इसका कलर नहीं चेंज होता है। और इसे रख देते हैं साइड में और इसे बिल्कुल आसान तरीके से बनाएंगे। आपको कुछ ज्यादा नहीं कि आपको ज्यादा तामझाम करना है, जो किचन में पड़ा हुआ है उसी से इसे बना के तैयार करेंगे बिल्कुल आसान तरीके से। तब गैस पे चढ़ा देंगे दूसरी तरफ से कढ़ाई और कढ़ाई को हल्का सा गर्म होने देंगे और फिर से आपको तोड़ के दिखा देते हैं कि ये देखिए कितना अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। आपको बिल्कुल सॉफ्ट करना है, जितना ही अच्छे से सॉफ्ट करिएगा ना उतना ही टेस्टी इसका बनता है, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी ये टाइट रहेगा ना तो उतना अच्छा नहीं लगता है खाने में। तो ये हाल फिलहाल में बहुत सारा आप लोग के साथ वीडियो शेयर किए हैं, आप जाके देख सकते हैं। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से भी जाके चेकआउट कर सकते हैं। और आप लोग को मेरा वीडियो अगर अच्छा लगता है तो आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट आता है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटा भी प्रेस कर लीजिए और ज्यादा से ज्यादा फ्रेंड और फैमिली के साथ भी वीडियो शेयर करिए कि वो लोग भी लाभ उठा सके इस वीडियो का।
तो कढ़ाई को जो अच्छे से गर्म होने के लिए रख दिए हैं और इसमें डालेंगे देसी घी। यानी हम बटर में इसे बना रहे हैं, आपके पास अगर बटर नहीं है तो आप इसे ऑयल में भी बना सकते हैं, पर बटर में बनाइएगा ना तो और भी टेस्टी लगता है। और अमूल का हम बटर इस्तेमाल कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। इस तरीके का जो पैकेट में आता है अमूल का बटर वही। और इसे हम फ्रिज में स्टोर करके रखते हैं। इसका जब तक सेल्फ लाइफ रहता है, दो से दो साल दो साल तक या छह महीने तक या साल भर तक ऐसे करके रहता है, सब पे अलग अलग रहता है। तो इसे आप फ्रिज में स्टोर करके रखिएगा तो ये बिल्कुल खराब नहीं होता है। और एक चम्मच भर के हम डालें इसमें बटर। और जैसे ही बटर हल्का मेल्ट हो गया, तुरंत डाल दिए दो कटी हुई हरी मिर्च और तीन से चार कढ़ी पत्ते। कढ़ी पत्ते से जो है स्वाद भी बहुत अच्छा आता है। और इस सबको जैसे हल्का भून जाएगा, उसके बाद डाल देंगे भुट्टा जो उबाल के रखे थे, सारा भुट्टा को आपको यहीं पर डाल देना है। ये नहीं कि आपको थोड़ा सा भी वेट करना है, बिल्कुल भी नहीं। जैसे ही करी पत्ता और मिर्चा हल्का सा भुन जाएगा, तुरंत आपको डाल देना है। और बाकी का जो बचा हुआ है, आप इसी समय डाल दीजिए, उससे कोई और भी रेसिपी बना के आप ट्राई कर सकते हैं। अगर थोड़ा सा बनाना चाहते हैं तो थोड़ा सा क्वांटिटी में बना लीजिए, इसको अच्छे से फ्राई करेंगे तीन मिनट तक, ताकि जब तक ये अच्छे से क्रंची ना हो जाए, तब तक से आपको फ्राई करना है। फ्राई करने के बाद कुछ बेसिक से मसाले ऐड करेंगे जो हमारे किचन में अवेलेबल रहता है। और ये बहुत ही टेस्टी लगता है, आप इसे चाट बोल सकते हैं, इस तरीके से खा सकते हैं। इस सबसे बड़ी बात है कि इसे ज़्यादा बनाने में मेहनत नहीं लगता है, बहुत ही कम टाइम में बनके ये तैयार हो जाता है। और इसमें डालेंगे एक चम्मच भर के लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच भर के चाट मसाला, एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, सब बिल्कुल छोटे वाले चम्मच से इस्तेमाल करेंगे। ऐसा नहीं कि चावल खाने वाले चम्मच से नहीं, बिल्कुल जो मीडियम से भी छोटा वाला चम्मच आता है ना, उससे आपको डालना है सब कुछ मेजर करके। और आपको डालना है स्वाद अनुसार नमक, सबको डाल के अच्छे से मिक्स करना है दो से तीन मिनट तक, यानी टोटल आपको पाँच से छह मिनट तक इसे पकाने में टाइम लगेगा, इससे ज्यादा नहीं लगता। और ये बनके तैयार हो गया, बिल्कुल सूखा वाला आप इसे चाट बोल सकते हैं। अभी आप लोग के साथ फिलहाल में शेयर किए थे भुट्टे से आप चिल्ली कैसे बना सकते हैं, भुट्टे का टेस्टी आप नमकीन कैसे बना सकते हैं, वो भी आप लोग के साथ शेयर किए हुए हैं। ये आपको वीडियो दिख रहा होगा, ऊपर चल रहा होगा, तो आप जाके देख सकते हैं। तो ये देखिए थोड़ा सा हम चख ले रहे हैं कैसा लग रहा है, बहुत ही टेस्टी लग रहा है, इसका टेस्ट मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया है। तो इस तरीके से आप बनाइए, खाइए और सबको खिलाइए। और आपके घर में किस किस को पसंद आया मुझे नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा। और आप लोग को ये भुट्टे से और क्या क्या रेसिपी देखना है वो भी मुझे कमेंट करिएगा। और भुट्टे का ये वाला आप लोग नाश्ता बनाए तो घर में कौन कौन पसंद किया मुझे जरूर से जरूर कमेंट करिएगा, क्योंकि आप लोग जब मुझे कमेंट करते हैं ना मुझे पढ़ के बहुत ही अच्छा लगता है और आगे वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता है, क्योंकि आप लोग मेरी फैमिली हैं, आप लोग मुझे इतना सपोर्ट और प्यार दीजिएगा तो जाहिर सी बात है कि बहुत आगे तक हम जाएंगे। तो मिलेंगे एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखिएगा और जो भी चीज़ आपको नहीं समझ में आता मुझसे कमेंट में पूछ लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ध्यान रखिएगा।